ताल मृदुगस की ध्वनि, भगवा ध्वज, सिर पर तुलसी वृंदावन और मौखिक जय भोलेनाथ के जाप ने शुक्रवार को नंद को भर दिया। मौका था शिवरात्रि पर्व का। आज सुबह से डिंडी और पालकी की रस्में हुई। वारकरी की भीड़ को देखने वालों की नजर में रखना था। नान नदी में विराजमान देवधी देव महादेव का मंदिर और राजहंस बाबा का मठ वह गांव है, जहां मेरा पंढरपुर विट्ठल रुक्मणी मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस डिंडी में आलेसुर, वानी, साईगांव और लगभग सभी गांवों के भजनी मंडल और भजन दिंडी ने भाग लिया। इस भव्य समारोह को देखने के लिए आसपास के गांवों से हजारों की संख्या में श्रद्धालु उमड़ पड़े। सुबह 10 बजे महादेव और राजहंस महाराज की पालकी डिंडी परिक्रमा के लिए मुख्य द्वार से निकली। इस डिंडी पालकी के स्वागत के लिए अख्या गांव में रंगोली की गलियों को सजाया गया था। डिंडी गुल में शामिल हुए वारक के पैर धोकर कुमकुम का टीला लगाया जा रहा था। जगह जगह श्रद्धालुओं का स्वागत हो रहा था। विभिन्न स्थानों पर ग्रामीणों द्वारा उपवास, नाश्ता, चाय, शरबत और पानी उपलब्ध कराया गया। जगह को बिजली की रोशनी और स्वागत करने वाले बैनर होर्डिंग से सजाया गया था। यह दिवाली के बारे में याद दिलाने जैसा था। इस अवसर पर गुरुवार 3 मार्च को महाकाल और महाप्रसाद कार्यक्रम का आयोजन किया गया। लगभग हर साल बीस हजार भक्त इस महाशिवरात्रि महाप्रसाद का आनंद लेते हैं। इस समय अधिक से अधिक भक्तों को इस उत्सव में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया जाता है। भिवापुर से INBCN news के लिए राम वाघमारे की रिपोर्ट।